नमस्कार, आदाब, मैं हूं फराज चौधरी, आप देख रहे हैं INDIA FIRE NEWS। आज हम नजर डालेंगे कुछ अब तक चल रही अहम पांच खबरों के ऊपर। तो शुरू करते हैं पहली खबर से। तो भैया पहली खबर है कि Sambit patra, जिसको लेकर Congress ने दिल्ली पुलिस के पास शिकायत दर्ज कराई थी क्योंकि उन्होंने जवाहरलाल नेहरू और राजीव गांधी का मजाक उड़ाया था कोरोना को लेकर। देखिए बात तो पहले शिकायत तक ही थी, मगर अब पुलिस ने नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस की रिपोर्ट बनाकर उन पर मुकदमा दर्ज कर दिया है। मैं आपको बता दूं कि नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस का मतलब होता है कि पुलिस आपको बिना वारंट के अरेस्ट, गिरफ्तार नहीं कर सकती। नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस कुछ ज़्यादा बड़ी चीज़ नहीं है इन लोगों के लिए। आ, और मैं बता दूं कि आ, उनके ऊपर धारा 500 के तहत मुकदमा हुआ है। अब इस धारा में अगर आप राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति या गवर्नर या किसी भी ऊंचे पद पर रह चुके किसी नेता का मजाक उड़ाते हैं, मानहानि करते हैं, तो आप पर यह धारा का इस्तेमाल होता है। अब इस धारा के तहत आपको सज़ा मिल सकती है दो साल की, या जुर्माना हो सकता है, या दोनों हो सकते हैं। अब Sambit patra तो जेल जाएंगे नहीं, हैं? अरे क्या बात कर रहे हो, पात्रा साहब को जेल भेजोगे? सवाल ही नहीं है। हिम्मत चाहिए बॉस, सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं, जुर्माना देंगे यूं निकल जाएंगे। अब देखिए दूसरी खबर। दूसरी खबर है कि आपको पता है सुधीर चौधरी पर केरला पुलिस ने एफआईआर दर्ज करके दो सौ पचानवे ए, टू नाइंटी फाइव ए के तहत मुकदमा दर्ज किया है। अब सुधीर चौधरी ने अपने शो में एक खुलासा किया है कि उनको Pakistan से धमकियां आनी शुरू हो गई हैं क्योंकि उन्होंने जिहाद के खिलाफ बोला है। एक, एक तो यार ये Pakistan बहुत बड़ा चेप है, मतलब हमारी मीडिया से ऐसे जुड़ा हुआ है जैसे फेविकॉल का मजबूत जोड़। ना चाहते हुए भी एक न एक बार सुर्खियों में Pakistan जरूर आता है। देखो, देखो भाई, ये बात तो गलत है, नहीं आप पराये मुल्क में बैठ के किसी को धमकी नहीं दे सकते। और सुधीर भाई छोड़ो इनको यार, ये तो ऐसे ही लोग हैं, छड्डो परे। पर आप भी बहुत चालाक हो।
अरे नहीं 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 नहीं।
नहीं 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 नहीं, चालाक हो आप भी बहुत।
अरे नहीं भाई।
मान लो सुधीर भाई, मतलब कैसे आपने इतने बढ़िया तरीके से पूरी जो केरला में आपके ऊपर एफआईआर हुई है उसको Pakistan से जोड़ दिया, ताकि सबको ये लगे कि जो एफआईआर हुई है वो किसी पाकिस्तानी एजेंट ने करी है और सारा मुकदमा ही खारिज हो जाए।
अरे मान लिया।
वाह, वेरी क्लेवर। अब इनका ट्वीट देख लीजिए।
मतलब सुधीर भाई, आप एहसास क्या कराना चाहते हो कि Modi ji will not last forever, think of future. अरे मुझे समझ नहीं आ रहा ये एडवाइस है या ये धमकी है, मत और ये हमारे लिए है, हिंदुस्तानियों के लिए, या Pakistan वालों के लिए है? पूरी बात तो समझा देते हैं। अच्छा, मतलब आप ये एहसास कराना चाहते हो कि अब मोदी जी हमें Pakistan से बचाएंगे। देखो, सौ बात की एक बात करूंगा, जो शख्स अपने देश के मजदूरों को नहीं बचा पा रहा वो हमें Pakistan से कैसे बचाएगा? और एक और बात, ये जो Pakistan अपना आप को आज बाहुबली समझने लगा है ना, ये आप लोगों की वजह से ही है। अरे मतलब पूरे दिन अपने चैनल्स पर Pakistan Pakistan गाते रहते हो यार, मतलब उसको इतना हाईलाइट कर दिया, इससे अच्छा ढिंचैक पूजा के गाने गा लेते, थोड़ा और मज़ा आता और दर्शकों का भी मनोरंजन हो जाता। क्या बात करते हो यार। अब तीसरी खबर है भैया मजदूरों के लिए। देखिए, मैं आपको थोड़ा पीछे ले जाऊंगा और शायद वो देख के आपकी आंखें खुल जाएं जैसे मेरी खुली हुई हैं, और आपके विश्वास में भी कमी आ जाएगी। आपको पता होगा कि श्रमिक ट्रेनें चलाई गई थी मजदूरों के लिए, ताकि मजदूर जो जो फंसे हुए हैं वो अपने घर जा सके। पर क्या आपको उसके पीछे का कड़वा सच पता है? और वो ये है कि मजदूरों से जाने का जो ट्रेन का किराया था वो भी उन्हीं से मांगा गया था, वो भी महंगा करके। यानी जो टिकट 630 रुपये की थी वो मजदूरों को 800 रुपये में दी गई थी। मैं विशेषकर उनकी बात कर रहा हूं जिन्होंने सूरत से लेकर उत्तर प्रदेश तक की यात्रा तय की थी। अरे भाई, पहले तो उन बेचारों को इतना तंग कर दिया, फिर कुछ कर कर उनकी ट्रेन चलाई गई तो किराया भी उन्हीं से मांग लिया। और क्या आपको पता है कि गुजरात में अभी भी कितने मजदूर फंसे हुए हैं और अभी भी कितने मजदूर पैदल ही रोड से अपने घर जा रहे हैं? और ये वो औरंगाबाद की घटना तो याद होगी, अरे ताज़ी ताज़ी है, जिसमें कई मजदूरों के ऊपर से ट्रेन गुजर गई थी। और अब देखिए कुछ स्क्रीनशॉट्स जो शायद पुराने हैं मगर आज की तारीख में बिल्कुल फिट बैठते हैं। अरे क्या सोच रहे हो भाई, नहीं, प्रधानमंत्री और मजदूर में कुछ फर्क नहीं होता। नहीं, प्रधानमंत्री हैं वो, नहीं, उनके कंधों पर पूरा देश है, नहीं, मजदूर क्या है? नहीं देखो, ट्रेन चला दी ना कुछ, बस खुश रहो। नहीं नहीं, बार बार ये सवाल पूछना बंद कर दो, नहीं बस।
अब चौथी खबर है वो बहुत अहम है और वो है कि जो कोरोना वॉरियर्स हैं, जिसमें डॉक्टर्स, नर्सेज और पुलिस है, वो लगातार हमारी सेवा में लगे हुए हैं। और हम दिन भर खबरें भी सुनते होंगे कि कितने डॉक्टर्स, नर्सेज और पुलिस कोरोना के शिकार बन गए हैं। पर क्या आपको पता है कि टीचर्स भी अब इसी श्रेणी में आने लगे हैं? अब आप पूछेंगे कैसे? आपको पता है टीचर्स इस वक्त क्या कर रहे हैं? टीचर्स लगातार गरीबों को खाना खिला रहे हैं। सरकार सिर्फ गरीबों के खाने का प्रबंध कर रही है, पर जो ज़मीनी स्तर पर गरीबों को खाना दे पा रहे हैं वो टीचर्स ही हैं, और वो भी इतनी बड़ी रिस्क पर, क्योंकि क्या पता उस भीड़ में कौन कोरोना लेकर घूम रहा हो। पहले तो डॉक्टर्स को पीपीई किट्स नहीं दी गई थी, अब शायद थोड़ी बहुत दे दी गई हो। अब टीचर्स भी उसी खतरे में आ गए हैं, क्योंकि टीचर्स को मास्क नहीं दिए गए, उनके पास सैनिटाइजर्स का प्रबंध नहीं किया गया, बस उन्हें कह दिया गया जाओ ड्यूटी करो, इट्स एन ऑर्डर. और देखिए यही कारण है कि ड्यूटी करते करते एक शिक्षिका, एक टीचर की मौत भी हो गई है। अब इसी संदर्भ में कई टीचर्स ने मिलकर सरकार को खत लिखा है कि टीचर्स की सेफ्टी का भी ध्यान रखा जाए, वरना टीचर्स ड्यूटी नहीं करेंगे। देखिए डॉक्टर्स का बीमा करवा दिया गया, पुलिस का बीमा करवा दिया गया, पत्रकारों का बीमा करवा दिया गया, तो टीचर्स का क्यों नहीं? सबको एक नज़र से आंकना आपका कर्तव्य बनता है। और सोचिए ज़रा, अगर टीचर्स नहीं रहेंगे तो क्या होगा? वो टीचर ही है जो आपके बच्चे को ज़िंदगी जीना सिखाता है, उसे सफल रास्ते दिखाता है, कामयाब होने के रास्ते दिखाता है। अब आखिरी खबर होगी कि जो सरकार ने फैसला लिया है कि कुछ special trains चलाई जाएंगी जो कि दिल्ली से भारत के अलग-अलग राज्यों में जाएंगी, जैसे दिल्ली से राजस्थान, जम्मू या चेन्नई। अब ये कुछ ट्रेन्स होंगी जो हफ्ते में रोज़ चलेंगी, कुछ ट्रेन्स हफ्ते में दो बार चलेंगी और कुछ ट्रेन्स हफ्ते में तीन बार चलेंगी। अब इसमें कुछ ज़रूरी किया गया है तो वो ये है कि जो भी यात्री इन ट्रेनों से यात्रा करेगा उन सब के मोबाइल्स में आरोग्य सेतु ऐप का होना अनिवार्य है, ज़रूरी है। हालांकि ये ऐप कहीं, ये ऐप कहीं जगह ज़रूरी कर दिया गया है, जैसे कि नोएडा। अगर आपको नोएडा में कहीं घूमना है तो आपके फ़ोन में आरोग्य ऐप होना ज़रूरी है। अब आरोग्य ऐप वही ऐप है जो आपको यह बताता है कि आपके पास कोई कोरोना संक्रमित मरीज तो नहीं है। हालांकि इस ऐप की प्राइवेसी और डेटा इश्यूज पर भी लगातार सवाल उठाए जा रहे हैं, जिसको सरकार ने मानने से साफ इनकार कर दिया है। और शायद कुछ दिनों में सरकार एयर फ्लाइट्स का भी ऐलान कर सकती है। अब देखिए सवाल वही उठता है कि ट्रेन्स में जो यात्रा करते हैं वो ज़्यादातर वो लोग होते हैं जिनके पास एंड्रॉयड फ़ोन, स्मार्टफोन्स नहीं होते, तब वो लोग क्या करेंगे? या तो सरकार अपने रूल्स में बदलाव करे या फिर हर किसी को आ, स्मार्टफोन खरीद कर दे। हाँ, फिर तो ये हो सकता है कि सब अपने फ़ोन में आरोग्य ऐप डाउनलोड कर लें और शायद उसका पालन भी कर लें, पर ऐसा होना भी बिल्कुल असंभव है।
दोस्तों, आपको खबर कैसी लगी ये मुझे कमेंट करके बताएं। खबर को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए। हमारे चैनल India Fire News को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन ज़रूर दबा दें ताकि हम जब भी कोई वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। धन्यवाद।